सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का sarkari cafe ऑफिशियल के एक और नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आप सभी लोग एसएससी के नए वेबसाइट के ऊपर फॉर्म फिल कर रहे होंगे, चाहे वो फेज़ ट्वेल्व का हो सकता है या फिर अभी सीपीओ का वैकेंसी भी चल रहा है तो वो आप फिल कर रहे होंगे। उसमें सभी बच्चों को यहाँ पर एक दिक्कत आ रही है, यहाँ पर signature अच्छे से अपलोड नहीं हो पा रहा है। जैसे मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर देखिए अपलोड signature पर मैं जाता हूँ एंड यहाँ से मान के चलिए कि ये वाला signature मुझे अपलोड करना है। तो देखिए जैसे मैं यहाँ पर अपलोड करता हूँ, यहाँ पर एक एरर आता है, file dimension should be between चार सेंटीमीटर एंड दो सेंटीमीटर, जबकि आपने चार सेंटीमीटर बाई दो सेंटीमीटर में चेंज किया होगा, ठीक है, फिर भी यहाँ पर ये अपलोड नहीं हो रहा है, ठीक है। तो क्या इसका आपका जो सॉल्यूशन है उसका वीडियो मैं आपको उस चीज़ को मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। बाकी आगे भी अगर आप एसएससी का फॉर्म फिल कीजिएगा तो ये आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करेगा। सबसे पहले चीज़ आपको देख लेना है फ्रेंड्स कि जो आपने signature किया है वो आपका ब्लैंक पेज पर होना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों वो जो आप पास से एकदम लीजिएगा ताकि आपका जो signature है वो सही से विजिबल रहे। उसके बाद दोस्तों दूसरा चीज़ आपको देखना है कि आपका जो फ़ोटो क्लिक हुआ है जिसको अपलोड करना है आपको, उसका साइज़ क्या है, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पर ये जो अपलोड करना है फ़ोटो का साइज़ जो दस के बी से लेकर बीस के बी के बीच में ही होना चाहिए एंड इसका जो फॉर्मेट है फ्रेंड जे पी ई जी और जे पी जी फॉर्मेट में आपका होना चाहिए। इसके साथ साथ दोस्तों इसका डायमेंशन चार बाई दो सेंटीमीटर में होना चाहिए। बाकी दोस्तों ये सब चीज़ें कि आपको फ़ोटो अच्छे से और हॉरिजॉन्टली अलाइन करके आपको क्लिक करना है। तो देखिए ये सारा चीज़ मैंने कर लिया है और चार बाई दो में मैंने चेंज कर लिया था, फिर भी यहाँ पर जो है ये अपलोड नहीं हो रहा है। तो कैसे इसको सोल्यूशन है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए दोस्तों आ जाना है आपको क्रोम ब्राउज़र के ऊपर, यहाँ पे आपको सर्च करना है I M R E S I G Z E R, ठीक है, I am resizer. तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। पहला वाला लिंक मिलेगा I am resizer के नाम से, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए कुछ इस तरीके से ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर देखिए बगल में आपको एक चेंज फाइल साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। रिसाइज पे नहीं, चेंज फाइल साइज़ का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखिएगा दोस्तों यहाँ पर आपको सिलेक्ट फाइल का ऑप्शन दे देगा, यानी कि आप किसे जो है आप चेंज करना चाहते हैं। तो सिंपली यहाँ पर सिलेक्ट फाइल पे मैं क्लिक करता हूँ। मान लीजिए कि मेरे पास ये सैंपल के तौर पर ये वाला एक signature है, इसको मुझे अपलोड करना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर इसका डायमेंशन चेंज करना होगा जो कि चार बाई दो सेंटीमीटर है। लेकिन दोस्तों एरर इसलिए हो रहा है यहाँ पर कि सेंटीमीटर में साइज़ जो यहाँ पर नहीं ले रहा है, इसीलिए हम लोग यहाँ पर जो है सेंटीमीटर को पिक्सल में चेंज करके अपलोड करेंगे। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर देखिए फाइल साइज़ में आपको मैंशन कर देना है सोलह के बी, ठीक है, क्योंकि जो आपका साइज़ है दस से बीस के बी के बीच में होना चाहिए, तो दस से ऊपर और बीस से छोटा, ठीक है। इसके बीच में कोई सा भी आप नंबर सेलेक्ट कर लीजिएगा, आप मतलब कि पंद्रह सोलह के आसपास सेलेक्ट कीजिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। उसके बाद फॉर्मेट आपको J P E G, J P G select करना है या फिर आप जे पी ई जी, ये दोनों में से कोई भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं जे पी जी ही रहने देता हूँ, या यहाँ पर ये के पी में ही रहेगा। उसके बाद नीचे आइएगा दोस्तों, यहाँ पर एक ऑप्शन रहेगा चेंज क्वालिटी, ठीक है। यहाँ पर एक बॉक्स बना रहेगा, सिंपली आपको इस बॉक्स में एक बार क्लिक करना है। फ़ोन में भी आप सेम टू सेम प्रोसेस कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ, आ जाइएगा, यहाँ पर विड्थ एंड हाइट आपको फिल करना होगा। देखिए यहाँ पर यूनिट आपको पिक्सल सेलेक्ट करना है, इस पर क्लिक कीजिएगा काफ़ी सारे ऑप्शन रहेंगे, इसमें आपको पी एक्स वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर विड्थ में आपको डाल देना है one fifty one and height वाले में ऑप्शन में आपको फिल कर देना है सेवन फाइव, ठीक है।
तो 151 एंड 75 ये दो हाइट आप ध्यान से भरिएगा। विड्थ वाले में 151 भरना है और हाइट वाले में 75। अगर आप उल्टा भरिएगा तो फिर नहीं अपलोड होगा। सिंपली ये हो जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नेक्स्ट डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा। नेक्स्ट डाउनलोड पे आपको क्लिक कर देना है। नेक्स्ट डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगा। लेकिन देखिए यहाँ पर ये जो फाइल डाउनलोड हुआ है फ्रेंड्स 7.2 के बी का ही हुआ है, ठीक है। लेकिन हमें अपलोड करना है फ्रेंड्स 10 से 20 के बी के बीच में। तो अब हमको इस फाइल के साइज़ को इंक्रीज करना होगा। तो इस फाइल के साइज़ को इंक्रीज करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पर सर्च करना है। नेक्स्ट स्टेप में आ जाएगा, यहाँ पर आपको सर्च करना है पी आई सेवन, ठीक है, इमेज, ठीक है, ये लिख के आपको सर्च कर देना है। उसके बाद पहला वाला लिंक आपके सामने ओपन हो जाएगा P I seven image tool के नाम से, ठीक है, रिसाइज इमेज इन एम एम, ठीक है, ये आप ऑप्शन मिल जाएगा, मतलब काफ़ी सारे ऑप्शन रहेगा। आप सिंपली से पहला वाला लिंक पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके से खुल जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको increase image size in K B. Simply आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है क्योंकि हमें साइज़ को इंक्रीज करना है, ठीक है। इस पर क्लिक कीजिएगा, यहाँ से आपको सिलेक्ट इमेज वाला ऑप्शन मिलेगा। तो जो आपने अभी अभी इमेज को डाउनलोड किया है, ठीक है, मतलब अभी जो रिसाइज होकर के डाउनलोड हुआ था सेवन पॉइंट फाइव के बी का, उसको आपको सिंपली से सिलेक्ट कर लेना है जहाँ पर भी आपको वो डाउनलोड हुआ होगा। तो मैं सिंपली यहाँ से इसको जो है सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये वाला साइज़ था दोस्तों, यहाँ पर देखिए सात के बी आ रहा है, इसको हमें बीस के बी से छोटा और दस के बी से बड़ा रखना है। तो मैं मान के चलता हूँ मैं अट्ठारह रखता हूँ फ्रेंड्स। अट्ठारह फिल करके इंक्रीज साइज पे मैं क्लिक कर दिया हूँ। अब यहाँ पर ये प्रोसेस लेगा। प्रोसेस करने के बाद ऑटोमेटिकली आपके लिए ये इमेज क्रिएट कर देगा उस साइज़ में, ठीक है। एंड देखिएगा एक क्लिक में इस बार आपका अपलोड हो जाएगा। देखिए यहाँ से ये इमेज रिसाइज हो चुका है। अब यहाँ से इसको डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड जाने के बाद यहाँ पर देखिए एटीन पॉइंट टू के बी इसका साइज बन गया है, ठीक है। अब चलिए हम इसको जो है यहाँ पर आकर के फिर से अपलोड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं एक बार फिर से इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ पेज को। आप भी इस पेज को रिफ्रेश कर लीजिएगा एक बार, ठीक है। एंड कैप्चर कर लीजिएगा फोटो को, लाइव फोटो आपको कैप्चर करना आता होगा, ठीक है। उसके बाद अपलोड signature पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर देखिए अभी अभी जो डाउनलोड हुआ है हमारा, मैं डाउनलोड्स पे जाता हूँ। अभी अभी ये जो डाउनलोड हुआ है इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। अब देखिएगा दोस्तों यहाँ पर जो है ये एक क्लिक में यहाँ पर ऑप्शन भी आ गया signature अपलोडेड सक्सेसफुली। तो इस तरीके से जो आपको signature अपलोड करना है दोस्तों, तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। काफ़ी सारे कैंडिडेट्स यहाँ पर सेंटीमीटर में चेंज कर रहे होंगे लेकिन फिर भी उनका अपलोड नहीं हो रहा होगा। लेकिन यहाँ पर देखिए कुछ टेक्निकल एरर है, इस कारण से सेंटीमीटर वाला डायमेंशन नहीं ले रहा है, इसलिए आपको पिक्सल में चेंज करके आप अपलोड कीजिए, आपका फोटो अपलोड हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफ़ी सारे बच्चों का कई दिनों से मुझे कमेंट आ रहा था, लेकिन मैं थोड़ा बिजी था इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पाया था। लेकिन I hope दोस्तों कि इस वीडियो से आपको डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट श्योर रही है कि आपका सॉल्यूशन हो जाएगा एंड ईजिली आप अपना फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो यही अब मुझे बताना था। तो I hope कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। तो इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए, अगर वो फॉर्म फिल करते हैं घर बैठे तो उनके लिए हेल्पफुल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं। बाकी ये जो दो वेबसाइट मैंने आपको बताया है, पी आई सेवन टूल और एक है आपका इमेज रिसाइजर, I am resizer, ठीक है। ये दो वेबसाइट का नाम आप याद रखिएगा, जैसे जैसे मैंने बताया वैसे वैसे फॉलो कीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। बाकी दिक्कत होती है कमेंट सेक्शन में बताइएगा, या फिर हमारा Telegram Channel है उस पर भी आप अपना डाउट पूछ सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को यहीं पर रखते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।